हेलो प्यारे बच्चों, आज हम करने जा रहे हैं nouns के ऊपर practice worksheet नंबर टू। इससे पहले वाली worksheet में मैंने आपको करवाया था कि nouns को आपको अंडरलाइन करना है, ठीक है। और क्योंकि मैंने आपको एक वीडियो में सिंगुलर nouns, plural nouns के बारे में भी बता दिया हुआ है, तो इसलिए यहाँ पर हम क्या करेंगे, हमने nouns चूज करने हैं कि सिंगुलर आएगा ब्लैंक में या फिर प्लूरल आएगा। तो आपको practice हो जाएगी इससे और आपको पता चल जाएगा कि कहाँ सिंगुलर noun यूज करते हैं, कहाँ पे plural nouns. तो देखिए क्या लिखा हुआ है, choose appropriate nouns to fill in the blanks. Appropriate मतलब जो ठीक है, सूटेबल है, ठीक है। तो उनको चूज करना है, हमने चूज करो और किस लिए, फिर फिल इन द ब्लैंक्स मतलब ब्लैंक्स को फिल करो, ठीक है। तो चलो करते हैं। I use a dash to write. I use a, अ है ना यहाँ पर, अ का मतलब क्या होता है, वन। तो जब वन आ गया तो वहां पे सिंगुलर आएगा या प्लूरल आएगा, पेंसिल आएगा या पेंसिल्स आएगा, पेंसिल आएगा ना। तो I use a pencil to write, कि मैं एक पेंसिल यूज करती हूँ लिखने के लिए। हाँ, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये वाली वीडियो जाएगी मेड फॉर किड्स में, इसके नीचे आप कमेंट नहीं कर पाओगे। बट मेरे चैनल पर बहुत सारी ऐसी वीडियोस हैं जो मेड फॉर किड्स नहीं है, वहां जाकर आप कमेंट कर सकते हो, कुछ लिख सकते हो अगर लिखना चाहते हो, मुझसे कुछ पूछना चाहते हो, मुझे कुछ बताना चाहते हो, कुछ डिस्कस करना चाहते हो तो कर लेना उस पर, ठीक है। और नहीं तो मैं जो है इस वीडियो के एंड में अपना Whatsapp नंबर भी आपको दे दूंगी, तो उस नंबर पर आप जो है मुझे मैसेज कर देना अगर आप कमेंट नहीं कर पाओगे। लेकिन यह कि व्हाट्सएप क्या होता है बच्चों, मैं बहुत कम देखती हूँ, है ना। तो ये जो, ये तो मेरे हाथ में हमेशा मोबाइल रहता है, ये वाला, जिससे कि मैं चेक करती रहती हूँ कि आप लोगों ने कुछ कमेंट किया है, लिखा है, तो वो मैं चेक करती रहती हूँ। तो कई बार वो व्हाट्सएप वाला है वो जो रह जाता है, तो इसलिए बेटर तो यही है कि किसी और वीडियो के नीचे जाकर आप कमेंट कर देना, और अगर नहीं हो पाता आपसे तो व्हाट्सएप भी मुझे आप कर सकते हो, ठीक है। तो चलो आगे बढ़ते हैं। ये we watched many dash in the park, bird आएगा या बर्ड्स आएगा। We watched many dash in the park, हमने पार्क में बहुत सारे बर्ड्स देखे, है ना, पक्षी देखे, बहुत सारे पक्षी देखे। वैसे तो हिंदी में तो पक्षी एक पक्षी के लिए भी पक्षी होता है, और ज्यादा पक-, अगर सपोज हम कहें कि दस पक्षी, सौ पक्षी, तो भी पक्षी होता है। लेकिन इंग्लिश में क्या होता है, एक पक्षी के लिए बर्ड और ज्यादा के लिए बर्ड्स, है ना। तो मैनी है ना, मैनी का क्या मतलब होता है, बहुत सारे, तो इसके साथ आ जाएगा birds. We watched many birds in the park, ठीक है। आगे है I need to dash for my exams, pen या फिर पेन्स, कि मुझे मेरे एग्जाम के लिए दो पेन्स चाहिए। दो पेन चाहिए ना, तो दो है ना, तो दो क्या है, प्लूरल है, तो क्या आएगा, पेन्स आएगा। यहाँ पर मुझे दो पेन्स चाहिए, ठीक है। Next, my father brought some dash from the market. मेरे पापा जो हैं कुछ टमाटर लेकर आए, ठीक है? टमाटर मतलब टमेटो, इंग्लिश में बोलते हैं उसको टमेटो, हिंदी में बोलते हैं उसको टमाटर, ठीक है? तो टमेटो लेकर आए, तो सम, सम का क्या मतलब होता है? कुछ। तो कुछ का मतलब क्या हुआ? एक से तो ज्यादा होता है ना वो, तो क्या आ जाएगा? टमेटोज, ठीक है? So T O M A T O E S, ठीक है? टमेटोज फ्रॉम द मार्केट, ठीक है? और यहाँ पे ब्रॉट है, बॉट अलग होता है और ब्रॉट अलग होता है, वो भी मैं आपको एक दिन अलग वीडियो में बताऊंगी। इस वीडियो में अगर बताने लगी तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा और वो जो हम काम कर रहे हैं ना उस पर आप कंसंट्रेट नहीं कर पाओगे। और अगर आप एक पेरेंट हो, ये वाली worksheet जो है आप अपने बच्चे को आप दे दीजिए, उसकी अच्छी practice हो जाएगी। सिंगुलर और प्लूरल के बारे में जो उसको आपने नॉलेज दी है मेरी पहले वाली वीडियो से, इससे जो है उसकी practice हो जाएगी, ठीक है। Mohit ate two dash and an dash, इसमें दो ब्लैंक्स हैं तो दो दिए हुए हैं, एप्पल एप्पल्स और ऑरेंज ऑरेंजेस, ठीक है। मोहित एट, अब दो पहले वाला पहले में यूज करेंगे, सेकंड वाला सेकंड में। Mohit ate two dash, two का मतलब होता है दो, तो दो के लिए क्या आएगा? प्लूरल ना, तो apples, two apples and an, an का क्या मतलब होता है? वन, या ठीक है ना, वन होता है। अ का मतलब भी वन होता है, एन का मतलब भी वन होता है, और वन तो वन होता ही है, ठीक है ना। तो एन, तो एन का मतलब वन है, तो वन का इसमें प्लूरल नहीं आएगा ना, इसमें क्या आएगा? सिंगुलर एंड एन ऑरेंज, ठीक है। नेक्स्ट है a team of dash played the cricket match. Team of, team का क्या मतलब होता है? एक टीम होती है, टीम में बहुत सारे लोग होते हैं ना, तो ये देखो यहाँ पर आपको टू थ्री वन एन अ कुछ भी नहीं है, लेकिन आपको कहाँ से पता करना है बच्चों? टीम से। जो टीम चीज है ना वो आपको बता रही है कि बहुत सारे लोग हैं, क्योंकि अगर क्रिकेट टीम होती है तो उसमें भी बहुत सारे लोग होते हैं, है ना। बास्केटबॉल की टीम होती है, फुटबॉल की टीम होती है, तो ये क्या टीम एक बंदे से नहीं बनती, टीम में कम से कम दो प्लेयर होना जरूरी है, ठीक है ना। तो जैसे क्रिकेट मैच है तो उसमें इलेवन प्लेयर्स होते हैं, तो क्या होगा यहाँ पे? अ टीम ऑफ प्लेयर्स, ठीक है, प्लेयर नहीं चलेगा यहाँ पे। तो आपने ये बहुत ज्यादा जो ध्यान देने वाली चीजें हैं, ठीक है। हम बहुत सारी और worksheets भी करेंगे अगर आप बोलोगे तो। आगे I want the dash which is lying on the table, I want the dash which is lying on the table, इसमें बॉक्स भी है, बॉक्सेस भी है। I want the dash, मुझे वो वाला बॉक्स चाहिए जो टेबल के ऊपर पड़ा है। देखो अब यहाँ पर अ भी नहीं है, एन भी नहीं है, फिर भी यहाँ पर बॉक्सेस नहीं आएगा, बॉक्स आएगा। आपको समझाती हूँ कैसे। I want the box which is, अब जो इज है ना वो सिंगुलर के लिए यूज होता है, इसीलिए यहाँ पर बॉक्स आएगा, बॉक्सेस नहीं आएगा। बॉक्सेस भी आए, आ सकता है, कब आएगा ये देखो, I want the dash which are lying on the table. मैंने ये जानबूझकर सेंटेंसेस एक जैसे लिखे हैं ताकि आपको समझ आ जाए। I want the dash which are lying on the table, अब यहाँ पे आर है ना, तो यहाँ पर बॉक्सेस आएगा क्योंकि एक के लिए इज़ यूज़ होता है तो ज़्यादा के लिए आर. तो यहाँ पर, यहाँ द से नहीं पता चल रहा कि आपको बॉक्स लिखना है या बॉक्सेस लिखना है, लेकिन आपको यहाँ से पता चल रहा है। तो ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पे a and two three four many some कुछ लिखा हो। यहाँ पे कुछ और भी लिखा हो सकता है, लेकिन आपको अपनी समझ से काम लेना है और आपको करेक्ट वर्ड चूज़ करना है। आई वांट द बॉक्सेस मुझे वो वाले बॉक्सेस डिब्बे चाहिए which are lying on the table जो टेबल के ऊपर पड़े हैं, ठीक है? मुझे वो वाला डिब्बा चाहिए जो टेबल के ऊपर पड़ा है इज़ पड़े हैं आर ठीक है? आगे the sky is lit up with many dash जो स्काई है, जो आकाश है, वो चमक रहा है किससे? विद मैनी डैश मैनी का क्या मतलब होता है? बहुत सारे। तो यहाँ पे स्टार आएगा या स्टार्स आएगा? स्टार्स आएगा ना? विद मैनी स्टार्स ठीक है? चलो आगे कुछ और सेंटेंसेस है, वो भी कर लेंगे, कर लेते हैं। और आई होप अब तक आपको ये अच्छी लग रही होगी इंटरेस्टिंग लग रही होगी एक्सरसाइज नेक्स्ट है, Mohit and Sara are the best dash Mohit और सारा जो है वो बेस्ट क्या है? फ्रेंड्स है ना? दो लोग आ गए ना तो दो लोग आ गए तो एक नहीं फ्रेंड नहीं लग सकता फ्रेंड्स लगेगा। अगर मैं ये बोलूँ, सारा इज़ माई बेस्ट तो फ्रेंड आ जाएगा कि सारा मेरी बेस्ट फ्रेंड है। अब जो नेक्स्ट है, वो है this basket has a lot of dash कि इस बास्केट में बहुत सारे अ लॉट ऑफ़ का मतलब होता है बहुत सारे, ठीक है? तो अनियन या फिर अनियंस प्याज या फिर एक प्याज। एक प्याज के लिए अनियन यूज़ होता है, ज़्यादा के लिए अनियंस यूज़ होता है। तो this basket has a lot of क्या आएगा? अनियंस ठीक है? तो अ लॉट ऑफ़ का मतलब आप समझ लेना बच्चों, बहुत सारे, इसका मतलब होता है बहुत सारे, कि इस बास्केट में बहुत सारे प्याज हैं, ठीक है? आगे I bought lots of dash a lot of का मतलब भी बहुत सारे होता है और लॉट्स ऑफ़ का मतलब भी। आप क्योंकि अभी छोटी क्लास में हो ना तो आपको इन सब का मतलब जो है जानना ज़रूरी है। जब आप बड़े हो जाओगे तो आपको बताने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, आपको ऑलरेडी पता ही होगा ये सब चीज़ें, ठीक है? तो ये होगा I bought lots of dash की मैंने बहुत सारी खरीद बॉट का मतलब खरीदी, ठीक है? और यहाँ पे टॉफी है, यहाँ पे टॉफीज है तो क्या आएगा? बहुत सारी क्या? बहुत सारी है तो टॉफीज आएगा ना? I bought lots of toffees तो आई होप बच्चों ये वाला वीडियो आपको पसंद आया होगा, और अगर आप एक पेरेंट हो, टीचर हो, तो आई होप आपको भी अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो लाइक के बटन को प्रेस कर देना, और इसी तरह की वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। इसी तरह की वीडियोस मैं इसीलिए लाती हूँ ताकि आपकी नॉलेज भी बढ़े और आपका कॉन्फिडेंस भी। नॉलेज बढ़ेगी तो कॉन्फिडेंस अपने आप बढ़ेगा, है ना? तो चलो करते हैं अब गुड बाय। जल्दी ही मिलूँगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care of yourself.